नेपाल में आज शुक्रवार को एक बड़ा सड़क हाथसा हुआ है एक तालिस यात्रियों को लेकर जा रही यूपी नंबर की भारतिय बस तनहुन जिले में मार्सिया गंडी नदी में गिर गई हाथसे में 14 लोगों की बहुत हुई है की सत्रे लोग घंभी रुक्षगायल हुए है घंठनास थल पर राहत और बचाव का जारी है नमबर पेट के आधार पर ये बस गोरकपूर की बताई जा रही है और ये 20 अगस्त को नेपाल पहुँची थी नेपाली अधिकारी के अनुस्रार बस पोकरा से compliance मांडू जा रहे थी जिससं में ये हाथसा हुआ नदी का बहाव आप देख सकते हैं बरसात के चलते नदी में बहुत तेज बहाव था और पोकरा से compliance मांडू ये बस जा रही थी जो कि गिरी इस नदी में और बड़ा सड़क हाथसा हुआ, इसमें कई लोगों की मिलत्यू हो गई, भारतियों को लेकर ये बस जा रही थी, 20 अगस्त को ये पहुंची थी नेपाल, 14 लोगों की मौत हो गई है, 17 या 30 इसमें घाया हुआ, पोक्रा से काटमांडू की तरफ ये मदद के लिए हेलपलाइन नंबर भी जारी कर दिया गया है, भारतियों दूतावास ने ये नंबर जारी किया है, गोरकपूर की बताई जा रही है, ये बस